कि नुश्टार मैं हूँ एस्किया निल आज चर्चा करने वाले हैं सेकंड हाउस के उपर वेल्थ आईए देखें जातक के जीवन में धन किस प्रकार से आता और जाता है ऐसे क्या ग्रह संयोग होते हैं जो धन कारत होते हैं आईए प्रॉमिसेस चेख करते हैं सब चोंड़े फस्ट हवस का ऐसेसल यदी अपने पीएस्ट और स्टियल के द्वारा दूसरे घर के अंदर चला जाता है तो लगनी के प्रॉमिस करता है कि ऐसे जाता को धन से संबंधि जो है वो बातें जीवन में आएंगी और यदि ऐसा ऐसे सेल अपने ऐसेल के द्वारा धन के सभी अच्छे भावों में दो चार छे दस और ग्यारा आधी भावों में चला जाए तो ऐसे जातक के जीवन में धन की कोई कमीन नहीं रहती है कि सबसब लॉड का जो रिजल्ट होता है वो अंतिम होता है ऐसे में यदि सबसब लॉड भी दो या चार या छे या दस या ग्यारा ऐसे सभी भावों में ग्याया हुआ हो और पांच आठ और बारह ऐसे हाउसेज में न जाए तो लग्ण ने ये प्रॉमिस किया कि ऐसे जातक के जीवन में धन का अभाव बिल्कुल भी नहीं रहेगा किसी क्रंग के अंदर जरूरत है सेकेंद हाउस के एसे द घाभी जो अपने पिएस या स्टी ल के दोवारा सेकेंद हाउस में चला जाए या सभी फेवरेबस में जाये कि दंसे संबंदित सभी फेवरिबल हांसे ब्याइए और सब लोट द्वारा उसको सपोर्ट मिले और सब सब लॉर द्वारा की उसको सपोर्ट सभाग मिलेगी और चाहतक जो है वो ख्यात धनवान होगा है अस्थानिय प्रसित्धी करें जात्ता के मामलों में उस्थे मिले कि खेंगर curly स्थार या देस में ऐसे जातकों का नेम होगा कि खाम तो कि पास धन की बाहुले है ति worlds आप वो देस इसके लिए भी आविशक है कि बाकी के जो एक से बारा घरों के ऐसे से लें वो भी वह सारे के सारे जो जो है। 3rd house, 4th house, 5th house, 6th house, 7th, ऐसे करते करते 12 के 12 घर अपने STL, PS के द्वारा जो है वो 2, 4, 6, 10 और 11 भावों में जाए और उनका SL और उनका SSL भी 2, 4, 6, 10, 11 आधी भावों में जाए तो ऐसे व्यक्ति अपने धन के कारण पूरे विश्व में ख्याती प्राप्त करते हैं इसी क्रम के अंदर आईए दिखाएं क्या कोई ऐसा ग्रह से योग भी बनता है जिससे व्यक्ति के पास धन का पूर्णत आभाव हो आर्थिक स्थिति ऐसी खास्ता हो के उसके जीवन या आपन में भी परिशानी हो आई देखते हैं फॉस्ट व्यक्ति अपने प्यस और स्ट्वी आफ्ट दौर्णत के द्वारा यह दं के जाए बल्कि दंसे सारे भीप्रीद भाव में चला जाते पांच आठ और बारा अपने एसल या एस से ल के दौरा यह वी जो गर्दरसाएं वो 5-8 12-6-8 12-8 5 इत्याद यह ऐसे घरों को जाए सेकेंड हाउस का SSL वो भी अपने PS या STL के द्वारा यह पांच आठ और 12 में चला जाता है और SL के द्वारा कही पर भी दो में नहीं जाए जो धनस्ताने 11 में नहीं जाए, 10 में नहीं जाए, 6 में नहीं जाए, तो ऐसा व्यक्ति जो है वो धन के भाव में जीवन व्यतीत करेगा और यदि बारा के बारा गहर एक से लेकर के बारा तक के सभी भाव के यहां पर आपने आर्थिक समस्याओं से घिरा रहता है यह एक तो सबसे ऊपर वाले क्रीम लेवल की बात करीं और एक मैंने बात करी बिल्कुल जिनके पास अभाव है उनका ऐसे बहुत सारे योग संजोग दिखेंगे जिसमें लोग मिडिल क्लास यह अपर मिडिल क्लास में जीवन गतीत करते हैं देखिए धन की स्थिति उनके जीवन में कैसे रहती है प्रस्टाउस का स्थान में चला जाएं जिस किसी भी भाव में जाता है वह सब्सक्राइब करता है अब यहां पर बात करें धन की तो दो ले दें और यहां पर पांच आठ और बारह या एक ऐसा कुछ आ जाए और साथ में दो चार छे दैस और यारह है तो यह धन के हानी के नंबर है और यह धन के लाब के नंबर है ऐसे अगर मिले जुले नंबरों में हो सेकेंड हाव उसका भी जो एससल है यह अपने प्यस या स्ट्यल के द्वारा यह दो म जमां पांच आठ और बारह ऐसे घरों में चला जाए प्लस एक तो यह मिले जुले सा फल देता है यानि कि ऐसे जातक के जीवन में धन लाब और धन हानी इन दोनों की स्थीतियां जो है वो बनती है यादि इन सभी के बावजूर टेन्थ हाउस का एससल या सिक्स्थ हाउस करें एसे बारह यह यह दो लंबर यानि धन को देते दस डंबर क्या यह आपार स्टेटटर सापका शेन हम जौब साथ यह यह चला जाए में चला जाए दस में चला जाए या घ्यारा मिंज्थ हैं तो यदी तेन थाुस्स लिया सिव जाए और यहां पर लाव के सारे नंबर आ जाएं तो ऐसे आदमी को ब्यापार में बहुत फाहिदे रहेंगे लेकिन कारण कई बनेंगे जिसमें उसका ऐसे कंडिशन में पहला अगर और दूसरा अगर यदि धन के मामलों में हानी और आप दोनों नंबर लिए रहेंगे तो वह धन यहां से आएगा तो जरूरू ब्यापार से लेकिन वह धन ठीके जा नहीं है क्योंकि यहां पर प्रॉमिसेस धन के डिफलेशन का है इसी क्रम के देक तो ऐसे व्यक्ति का जो व्यापार होगा जो करीर होगा वह इस्टेबल रही नहीं सकता ऐसे में फइनल सिल जो क्राइसिस बहुत बढ़ जाएंगे जब यहां से पैसा नहीं आएगा तो पैसा जो है वो खर्च की जो कि असंभावना है या लाब की जो संभावना बहुत बढ़ जाएगा इस क्रम के अंदर अगर आप देखे तो यहां पर पैसा ब्यापार से आनी रहा नौकरी से आनी रहा और यहां पर धन के ब्याय का नंबर भी है तो ऐसे में ऐसा जातर को जो आर्थिक स्थिति होगी वह बहुत बुरी होगी और उसका जीवन या पन ज यहां पर यहां पर दो चार शे जैसे नंबर दीता है तो यह क्या है वह जातक धन का निवेश करके ब्यापार से या किसी अध्य कारियों को करके बहुत ज्यादा धन अर्चित कर रहा है इसी क्रम के अंदर यदि कि नवेश करें तो यह कहता है कि एसा जातक जो भी निवेश करकेदा है वह सारी सारी संपत्य पैसा बर्बाद हो जाएगा ऐसे लोगों को निवेश नहीं कर ना चाहिए पाच्वे घर का से फिफ था उसका से यदि दो को यदी बारह में चला जाता है तो पाच्वे घर की प्रपर्टी से वो बार्वा घर लिंक करता है और इसी क्रम के अंदर में यदि यहां पे पाच आठ और बारह जैसे नंबर आते हैं इसका मतलब यह वहाती जो कुछ भी पा इसको और इसका मतलब जो है और यहीं दो चाहर से दारह जैसे नंबर दे तो आप यह कह सकते हैं कि पांच मेंगर की प्रोपर्टी से निवेस में बहुत जादा फाइदा है इसी क्रम में आप बारं बार जो है वो कुल्डियों का व्लोकन करते रहें आप देखेंगे कि आपको धान से संब्दी जो बाते हैं वो बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ रही है प्रयास करते रहे कैसे निवे से शेखें में आ ध उलवेट ए हुश से यू ए